ओके बच्चों, शांत हो जाओ। आ, वैसे तो इसमें एरे टॉपिक स्टार्ट होना है आज की क्लास में, लेकिन आप लोग कह रहे हो तो अगली क्लास में एरे स्टार्ट कर लेंगे। आज हम लोग इसमें ग्रीन फील्ड स्कूल का जो फ़र्स्ट टर्म का पेपर हुआ था, मैं उसको डिस्कस कर लेता हूँ एक बार। तो ये सारे बड़े बड़े स्कूल के हो गए, C M S, L P S, S K D में बहुत छोटा सा पेपर आया था, तो ग्रीन फील्ड का पेपर मैं डिस्कस कर लेता हूँ। आप लोग साथ साथ में जवाब देते जाइएगा। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, बिल्कुल शांत हो जाइए, बातें नहीं। Give the output system dot out dot print L N और राजेंद्र डॉट लेंथ, बताइए। तो इसमें लेंथ फंक्शन लेंथ निकालता है तो one two three four five six seven eight, eight length है इसकी, तो ये आंसर सही लगाया गया है। उसके बाद give the output system dot out dot print L N examination dot substring six, बताइए बच्चों, ऑनलाइन वाले बच्चे साथ साथ बताएँ। अब देखिए एक बार फिर से कंफर्म करते हैं, ऑनलाइन में आवाज आ रही है बच्चों? हाँ, देखिए यहाँ पर सबस्ट्रिंग फंक्शन क्या करता है, इसके दो फॉर्मेट होते हैं, एक स्टार्टिंग एंडिंग दिया होता है और एक में खाली एक नंबर दिया होता है। तो अगर एक नंबर दिया है इसका मतलब उस इंडेक्स नंबर से आखिरी तक सारा स्ट्रिंग तोड़ दिया जाए। सबस्ट्रिंग का मतलब स्प्लिट करना होता है ना, तो सारा स्ट्रिंग तोड़ लिया जाए। तो यहाँ पर zero one two three four five six, six से आखिरी तक पूरा तोड़ दिया जाए, तो ये आपका ए टी आई ओ एन, देखिए कहीं है, हाँ है, ऑप्शन बी सही है। उसके बाद what is the return type of x dot equals y, x dot equals y, इसमें कोई वैल्यू तो होनी चाहिए। अच्छा रिटर्न टाइप खाली पूछा है, तो इक्वल्स फंक्शन क्या कर, रिटर्न करता है, पहले तो इक्वलिटी चेक करता है और रिटर्न में इंटीजर वैल्यू देता है या ट्रू फॉल्स देता है या क्या देता है, ट्रू फॉल्स देता है, बुलियन वैल्यू देता है, तो ये बुलियन वैल्यू हो गया। फिर विद्यालय डॉट सबस्ट्रिंग स्टार्टिंग एंडिंग दे दी गई है, तो आपको हमेशा याद रखना है एंडिंग से एक कम, सारे बच्चे पेपर जैसा होता है वैसे देने की कोशिश करें, हर बच्चा सॉल्व करे इसको। बताइए इसमें क्या आएगा, टू से फाइव दिया है, इसका मतलब टू से फोर तक तोड़े, तो टू से जीरो वन टू, टू से फोर तक, तो जीरो वन टू थ्री फोर यानी डी वाई ए, ये भी ऑप्शन बिल्कुल सही टिक किया गया है। उसके बाद कंपेयर टू फंक्शन का रिटर्न टाइप पूछा गया है, तो कंपेयर टू आस्काई कोड में आ, मैच करता है कैरेक्टर्स को, और रिटर्न टाइप में क्या देता है, दोनों कैरेक्टर्स के आस्काई कोड का डिफरेंस। तो आस्काई कोड तो न्यूमेरिक होता है, तो उसके बीच का डिफरेंस क्या देगा, नंबर में देगा, तो यानी कि आईएनटी इसका सही आंसर रहेगा, बिल्कुल सही। फिर write write the return type of is letter और डिजिट, तो ये कॉमन सेंस आप लगाइए कि कैरेक्टर फंक्शन वही सेवन के आसपास होते हैं, जिसमें कि जितने भी कैरेक्टर फंक्शन इस इज से स्टार्ट होते हैं, ये सारे फंक्शन बूलियन टाइप का वैल्यू रिटर्न करते हैं, क्योंकि ये चेकिंग के लिए होते हैं। अब यहाँ पे इज लेटर और डिजिट का मतलब कोई कैरेक्टर एक अल्फाबेट है, यानी ए टू जेड अल्फाबेट है या डिजिट है जीरो टू नाइन, दोनों चीजें एक साथ चेक हो रही हैं। तो ये क्या करेगा, इज से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए ये आपका बूलियन में है, है तो, तो ये बूलियन रिजल्ट देगा, बूलियन। ये वाला आंसर इसका गलत हो गया बच्चे का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, हाँ बताइए बच्चों, आउटपुट है केबल डॉट कंपेयर टू और कैडेट करके, तो हाँ मैच कीजिए, मैच कीजिए। अब आप देखिए इसमें कैसे वर्क करता है, एक बार मैं फिर से याद दिला दूं आपको। पहले सी सी मैच करेगा, जब कैरेक्टर सेम मिल जाता है तो उसको इग्नोर करके आगे बढ़ जाता है। फिर उसके बाद ए ए मैच करेगा, ये भी सेम है तो आगे बढ़ जाएगा। फिर <clears throat> बी और डी मैच करेगा तो ये डिफरेंट मिल गया। तो जैसे ही डिफरेंट कैरेक्टर मिलता है तो एबीसीडी के हिसाब से जो पहले लेटर आता है उसको छोड़कर एबीसीडी के हिसाब से जो दूसरा लेटर है स्ट्रिंग का वहां तक काउंट करना है। तो यहां पर बी और डी में बी को छोड़कर डी तक काउंट करना है, तो बी के बाद सी डी दो आया। अब टू जो आया है ये पॉजिटिव रहेगा या नेगेटिव, ये डिसाइड करने के लिए आप हमेशा याद रखेंगे जो पहला वाला लेटर है अगर उसका आस्काई कोड छोटा है दूसरे वाले से तो माइनस में रिजल्ट आएगा, अगर पहले वाले का आस्काई कोड बड़ा है दूसरे वाले से तो प्लस में रिजल्ट आएगा। हमारा टू आया है तो इसका मतलब पहला वाला बी जो है डी से क्या है, छोटा है, तो इसका मतलब माइनस में रिजल्ट आएगा। तो टू आया तो, तो माइनस टू रखा जाएगा इसका। देखिए कहीं है माइनस टू, हाँ ये है।
उसके बाद Mississippi dot index of S और Mississippi dot last index of I. तो यहाँ पर इंडेक्स ऑफ फंक्शन आपका लेफ्ट टू राइट की ओर ढूंढता है, लेफ्ट टू राइट की ओर, और last index of right to left की ओर ढूंढता है। तो इसमें पहले एस का इंडेक्स नंबर देखिए जीरो वन टू, तो यहाँ पर तो ये टू इंडेक्स नंबर मिल जा रहा है, और इसमें लास्ट इंडेक्स ऑफ में zero one two three four five six seven eight nine ten, देखो सही लिखा है मैंने। अब टेन में आई का पूछ रहा है तो टेन ही आएगा, क्योंकि ये इधर से पीछे की ओर ढूंढता है, तो ये टेन ही आ जाएगा। तो टेन और टू बीच में क्या लगा है, प्लस, तो ये जोड़ देगा तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। तो आपका सही आंसर ट्वेल्व है, ये भी सही है। फिर मलयालम में last index of M, M का लास्ट इंडेक्स ऑफ क्या निकलेगा, तो अभी अभी आपने देखा है, और स्मॉल एम का पूछा गया है, तो स्मॉल एम नहीं है। तो जब किसी कैरेक्टर का इंडेक्स नंबर आप पता करने की कोशिश करते हैं इंडेक्स ऑफ फंक्शन में और वो कैरेक्टर अवेलेबल नहीं है, तो हमेशा माइनस वन आता है, हमेशा माइनस वन आता है। तो यहाँ पर माइनस वन देखो कहीं दिया है, नहीं है, तो यहाँ पर नन, सही है। ऐसा भी होता है, जरूरी नहीं कि जो आंसर दिए हैं उन्हीं में से होना चाहिए, नन नन तो बेकारी चीज होती है। तो ये इस बच्चे ने दिमाग लगाया, सही किया। उसके बाद ये एक नंबर है जो कि डबल कोट्स में दे दिया गया, इसका मतलब ये एक स्ट्रिंग बन गया और स्ट्रिंग में डॉट का इंडेक्स नंबर फाइंड आउट करने के लिए कोशिश की जा रही है। तो आप देखिए जीरो और वन, वन पे डॉट है, तो आपका इंडेक्स नंबर वन सही है। उसके बाद method is use to input a word from scanner class. Scanner class का यूज करके इनपुट ऑफ वर्ड, एक वर्ड इनपुट करना है। <clears throat> तो वर्ड इनपुट करने के लिए क्या होता है बच्चों, नेक्स्ट, और नेक्स्ट लाइन किसके लिए होता है, सेंटेंस। अगर कोई सेंटेंस इनपुट कराना है तो नेक्स्ट लाइन लिखिए, अगर कोई वर्ड इनपुट कराना है तो नेक्स्ट लिखिए। लेकिन नेक्स्ट लाइन में भी अगर चाहें तो एक वर्ड स्टोर करना चाहें तो कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका नेक्स्ट कीवर्ड या नेक्स्ट फंक्शन यूज होगा, बिल्कुल सही। <clears throat> इसके बाद देखिए the statement n plus plus is equal to equivalent to, तो आप देख लीजिए n प्लस प्लस जो है ये पोस्ट इंक्रीमेंट में है, यानी कि वैल्यू तुरंत चेंज नहीं करता है, लेकिन अगले स्टेप पर ये सेम वैल्यू ले जाएगा। और प्लस प्लस एन ये तुरंत वैल्यू चेंज कर देता है, और n is equal to n plus one ये n में जो वैल्यू होगी उसको वही वर्क करेगा, सही है। तो यहाँ पर आप कैसे डिसाइड करोगे कि ये वाला और ये वाले में ये वाला किसके साथ है, इसके साथ है या उसके साथ है, कैसे डिसाइड करोगे?
देखो उसके हिसाब से अगर यहाँ पर प्लस प्लस एन दिया होता और अगर ये दिया होता तब क्या करते? अगले स्टेप पे तो प्लस प्लस एन भी सेम वैल्यू ले जाएगा और एन प्लस प्लस भी सेम वैल्यू ले जाएगा, दोनों ही ले जाते हैं। फिलहाल आंसर यही सही होगा, चाहे ये दिया होता और चाहे ये दिया है, दोनों की जगह पर, क्योंकि अगले उसमें वैल्यू चेंज होनी होती है। अब यहाँ पर अगर हम देखें कि ये पर्टिकुलर उस जगह जहाँ दिया है वहाँ वैल्यू चेंज होगी या नहीं होगी, तो वहाँ पे नेक्स्ट ये वैल्यू चेंज नहीं करता है, तो उसके हिसाब से तो हम फिर यहाँ पर नन लगा सकते हैं, नन। और ये कोई स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि जब तक किसी चीज में स्टोर नहीं कर रहे हो तब तक ये कोई स्टेटमेंट नहीं है। लेकिन हाँ, थोड़ा सा अगर हम कंपेयर करें सेम लाइन में, तो देखो इस लाइन का मतलब क्या है, एन में वन ऐड कर दे, लेकिन एन की वैल्यू बदल रही है क्या? नहीं बदल रही है। तो उसके हिसाब से तो यार यहाँ पे भी एन की वैल्यू नहीं बदल रही है। तो अब जो पेपर जिसने बनाया है उस पर डिपेंड करेगा कि वो किस उद्देश्य से इसको दे रहा है। तो उसके हिसाब से हम ये वाला तो स्टेटमेंट दे ही सकते हैं, लेकिन ये वाला स्टेटमेंट तो दोनों के केस में दे सकते हैं। लेकिन इसका मतलब होता है तुरंत वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए, तो यहाँ पे एन की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, तो हम इसको भी कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन डिपेंड करेगा ये टीचर के ऊपर। हाँ, इससे सिमिलरिटी ज्यादा हो रही है वो अलग बात है, एन प्लस वन खाली अगर लिखें तो कोई स्टेटमेंट नहीं है, एरर दे देगा, उसके हिसाब से ये भी सही नहीं माना जाएगा। लेकिन यहाँ पे वैल्यू चेंज नहीं हो रही है और इसमें भी वैल्यू चेंज नहीं हो रही तुरंत तुरंत, इसलिए हम इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो देख लेंगे कि क्या डिसीजन लिया जाता है। ओके, ये दोनों में से कोई भी एक हम लगाएँगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, ए की वैल्यू सेवन है, पी की वैल्यू जीरो है, और आप सेवन प्री इंक्रीमेंट हो रहा है तो प्लस प्लस होकर एट हो जाएगा, प्लस और माइनस माइनस हो रहा है तो एट से फिर से सेवन हो जाएगा, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, फिफ्टीन, तो फिफ्टीन आपका रिजल्ट सही है। फिर फाइंड द रिलेशनल ऑपरेटर, तो रिलेशनल ऑपरेटर का मतलब है less than, less than equal to, greater than, greater than equal to, double equal to, not equal to. तो यहाँ पर नॉट इक्वल टू आपका मैच हो रहा है, बिल्कुल सही। बताते जाइएगा कहीं पे आपको डाउट हो कि ये क्यों हो गया तो मैं उसको ज्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। फिर फाइंड द लॉजिकल ऑपरेटर, तो लॉजिकल ऑपरेटर एंड और नॉट होता है, तो यहाँ पर और का साइन अवेलेबल है, इसका मतलब ये सही है। उसके बाद रेस में बी स्टोर है, और रेस देखो कैसा, यहाँ पे पूरा स्टेटमेंट कायदे से पढ़ना जरूरी है। रेस आपका आईएनटी टाइप का है और स्टोर हम उसमें बी कर रहे हैं, तो ये पहली बात तो कोई बच्चा बताइए कौन सी टाइप कास्टिंग हो रही है, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, बी अपने आप को आस्काई कोड में बदल देगा। कौन सी?
गलत, इम्प्लिसिट, क्योंकि एक्सप्लिसिट में गोल वाला ब्रैकेट होना जरूरी है, उसमें डेटा टाइप लिखा जाता है। तो यहाँ पे इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग हो रही है और बी का आस्की कोड कैपिटल बी का क्या होता है? 66 होता है। तो 66 यहाँ पर रेस में स्टोर हो जाएगा, 66। उसके बाद अच्छा बस और कुछ है ही नहीं, बस यही 66 ही आंसर हो जाएगा इसका। ये इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग हो रहा है, यानी बी एक कैरेक्टर है जो अपने आप को अपने आप ऑटोमेटिकली इंटीजर में कन्वर्ट कर रहा है। तो उसके बाद नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे कुछ पॉइंट में वैल्यू दी है मैथ डॉट फ्लोर। तो फ्लोर क्या करता है कि पॉइंट वाली वैल्यू हटाकर इंटीजर पार्ट में जो भी है वही बनाए रखता है, पॉइंट वाली वैल्यू की जगह पर जीरो लिख देता है। तो यहाँ पर फ्लोर फंक्शन तो एक्स को 2.0 लिख देगा यहाँ पर। अब 2.0 कॉमा वाई, वाई में क्या है 2.5, तो 2.5 यहाँ आ जाएगा। और इन दोनों में क्या ढूंढा जा रहा है, मिन, तो मिन में आपका 2.0 ही कंसीडर किया जाएगा, सही है। तो उसके बाद देखिए how many times the loop will execute. तो जब भी आपको ये वाला क्वेश्चन आता ही आता है कि लूप कितनी बार चल रहा है, तो इसको हमेशा लिख के करना, मन में ना करना। मन में करोगे तो एक भी स्टेप अगर आगे पीछे हो गया तो लूप एक कम या एक ज्यादा हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हमेशा लिख के करना, जैसे मैं आपको अभी लिख के दिखाता हूँ। इसमें आउटपुट नहीं पूछा गया, इसमें कितनी बार चलेगा ये पूछा गया है। तो हमने आई इक्वल टू फोर लिख लिया स्टार्टिंग वैल्यू, और उसके बाद अब चेक किया 420 से छोटा है, कंडीशन ट्रू, नीचे आया। जब नीचे आएंगे तब हम डालेंगे यहाँ स्टेप 1, पहली बार चल गया। कंडीशन ट्रू होने पर पहली बार चला, ना कि कंडीशन चेक होने पर चला। जब अंदर आएंगे तभी कंडीशन एग्जीक्यूट मानी जाएगी। और यहाँ पर कुछ भी आउटपुट आए उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। आई आपका 4 था, 4 10 से डिवाइड करोगे, सॉरी इक्वल है क्या, 4 10 से इक्वल नहीं है, क्योंकि आउटपुट चेक नहीं करना है तो हमें यहाँ पे कुछ करना भी नहीं। तो ये कंडीशन फॉल्स होगी और लूप आपका ऊपर चला जाएगा। आई के पास 2 था तो ये आपका 6 हो जाएगा। अब 6 भी 20 छोटा है तो स्टेप 2, और फिर नीचे आए, अब 6 भी इससे मैच नहीं हुआ, फिर इससे बाहर आई प्लस टू यानी six plus two eight, condition true, तो थर्ड स्टेप माना जाएगा। और फिर 8 बराबर नहीं है, फिर ऊपर गया, अब ये 2 प्लस होकर 10 हो गया, तो कंडीशन ट्रू, नीचे आए, अब ये फोर्थ टाइम चल रहा है, और उसके बाद फिर ऊपर जाएगा तो 10 प्लस टू ट्वेल्व हो जाएगा। अब 12 is less than equal to 20, condition, अच्छा हाँ 10 10 मैच हो गया है, मैच हो गया तो ब्रेक से यहीं से बाहर, आगे नहीं चलेगा। तो टोटल 4 टाइम चला है आपका ये। तो आप लिख के ही करिएगा जब भी आपका how many times वाला क्वेश्चन आता है। उसके बाद देखिए एंट्री कंट्रोल लूप।
ऐसे लूप जो स्टार्ट होते ही पहले कंडीशन चेक करते हैं, उसके बाद एग्जीक्यूट कराते हैं कोड को, तो वो आपका एंट्री कंट्रोल लूप है। तो फॉर और वाइल दोनों आपके एंट्री कंट्रोल लूप होते हैं, यहाँ पर फॉर आंसर सही है। उसके बाद keyword which stores the value true false only is called, तो बुलियन टाइप के होते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे भी ध्यान रखना, कीवर्ड सारे स्मॉल में होते हैं। धोखे से कोई बच्चा बुलियन पहली नजर में देखा, उसको न मिल गया, आगे उसने देखने कष्ट ही नहीं किया, तो कष्ट नहीं करेंगे तो आपको कष्ट हो जाएगा। तो बुलियन आपका बुलियन हो या कुछ भी हो, आप यहाँ पे समझें कि कीवर्ड सारे स्मॉल में होते हैं तो स्मॉल वाला ही, जैसे कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें ट्रू फॉल्स रिटर्न हो रहा होता है, तो ट्रू का टी बड़ा कर देते हैं, तो उसमें आप बच्चा जो है कंफ्यूज हो जाता है, वो तो ट्रू से मतलब है उसको, वो ट्रू लगा देता है, जबकि स्मॉल वाला ट्रू सही माना जाएगा। <clears throat> ओके, तो ये आपकी कहानी यहाँ पे हो गई पूरी। अब आप जो है थोड़ा थ्योरी कर लेते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन है। सबसे पहला बेसिक प्रिंसिपल ऑफ ऊप्स, दो कोई प्रिंसिपल बताना है। हाँ, तो टोटल चार प्रिंसिपल होते हैं और बहुत कॉमन क्वेश्चन है ये, बहुत बार पूछा जा चुका है। तो एब्स्ट्रैक्शन, इनकैप्सुलेशन, पॉलीमॉर्फिज्म और इनहेरिटेंस, तो इन चारों में से कोई दो आपको दे देने हैं। फिर difference between if else if और स्विच केस, इसमें बहुत सारे पॉइंट हैं। सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि जैसे स्विच केस और इफ एल्स इफ की बात करें तो इफ एल्स इफ में आप less than, greater than, equal to, not equal to सब लगा लेते हो ना। इफ जो भी कंडीशन होंगी उसमें less than, greater than, equal to, not equal to सब लगा लेते हो। तो less than, greater than, equal to, not equal to क्या होता है? Relational operator. और स्विच केस में सिर्फ इक्वालिटी चेक होती है, है ना। तो आप पहला डिफरेंस तो यही लिख दोगे, इफ एल्स इफ में all relational operator are used और स्विच केस में नहीं, ओनली इक्वालिटी आर चेक्ड, इतना लिख दोगे। फिर दूसरा, दूसरा देखोगे, दूसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब चीजें थोड़े बहुत लिखते भी जाओगे तो कोई गलत नहीं है, <clears throat> बहुत अच्छी बात है लिखवाया है तो। <clears throat> दूसरा डिफरेंस देखिए कि, अ, इफ एल्स इफ में जब आप, अ, वर्क करोगे तो आप याद करो, आप चाहे इंटीजर वैल्यू चेक करना हो तब भी चेक कर लेते हो, चाहे फ्लोट वैल्यू चेक करना हो तब भी चेक कर लेते हो, चाहे कैरेक्टर वैल्यू चेक करना हो तब भी चेक कर लेते हो, लेस देन ग्रेटर देन लगा के इफ एल्स इफ में सारी चीजें चेक कर लेते हो ना। जबकि स्विच केस में जो कंट्रोल वेरिएबल होता है या चॉइस वेरिएबल होता है वो क-, किस टाइप का हो सकता है? कैर हो सकता है, इंट हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा स्ट्रिंग हो सकता है। तो आप यहाँ पे दूसरा डिफरेंस ये लिख सकते हो कि, अ, इफ एल्स इफ में all data type can be used, if else if में सारे data type, uh, for checking condition use किए जाते हैं। हाँ, और जबकि स्विच केस में आप लिखोगे सिर्फ कैरेक्टर और इंटीजर और स्ट्रिंग, सिर्फ तीन ही तरीके के डेटा टाइप यूज किए जाते हैं।
हाँ, तो बात समझ में आ रही ना कि इफ एल्स में सारे डेटा टाइप यूज किए जाते हैं, सारे हाँ इसमें एक और वर्ड यूज करो, सारे ना लिखो, सारे प्रिमिटिव डेटा टाइप यूज किए जाते हैं, क्योंकि नॉन प्रिमिटिव अलग हो जाएगा। सारे प्रिमिटिव डेटा टाइप यूज किए जाते हैं। और स्विच केस में, हाँ स्विच केस में स्पेशली कैरेक्टर, स्ट्रिंग और इंटीजर तीन ही यूज किए जाते हैं। फिर एक और स्विच लिख सकते हो कि स्विच केस में आपका डिफॉल्ट स्टेटमेंट होता है और इफ एल्स इफ में नहीं होता है। डिफॉल्ट स्टेटमेंट लिखा जाता है इफ एल्स इफ में। इफ एल्स इफ में आप लिख सकते हो स्विच केस में, इसमें डिफॉल्ट स्टेटमेंट होता है, उसमें एल्स स्टेटमेंट होता है, ये लिख दो एल्स, डिफॉल्ट की जगह पर E L S E, else statement use किया जाता है। ये यूज किया जाता है एल्स एल्स। तुमने कैन नॉट लिखा है क्या? तो उसके बाद एक और डिफरेंस लिख सकते हो कि स्विच केस में ब्रेक स्टेटमेंट की जरूरत पड़ती है या यूज किया जाता है और इफ एल्स इफ में नहीं यूज किया जाता है। इफ एल्स इफ में लिख सकते हो मे और मे नॉट यूज, कौन? ब्रेक, और स्विच केस में हमें लगाना होता है। <clears throat> हाँ? स्विच केस में जंप स्टेटमेंट है, ये ब्रेक यूज किया जाता है, और इफ एल्स इफ में तो जब जरूरत होती है तब लगाते हैं, अगर कोई कंडीशन फॉल्स करानी है, मतलब बाहर निकलना है। ओके, तो ये इतने सारे हैं, लेकिन बच्चों इतने सारे नहीं लिखने, सिर्फ टिक कर लो, स्टार्टिंग सिर्फ दो ही लिखने हैं और कोई भी नहीं लिखना है। जब ऊपर वाले याद ना है तो नीचे वाले आसान है, ब्रेक और डिफॉल्ट वाली लाइन, इसलिए वो आप लिख सकते हो। उसके बाद एक और डिफरेंस यहां पे बढ़ा सकते हो कि स्विच केस को मल्टी ब्रांचिंग स्टेटमेंट कहा जाता है। स्विच केस को मल्टी, हाँ ये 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 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एमसीक्यू में भी पूछा जाता है। मल्टी ब्रांचिंग स्टेटमेंट कौन सा है? स्विच केस है, और ये नहीं है। हाँ, ये खाली कंडीशनल स्टेटमेंट है। तो ये तीन टिक कर लो, ऊपर स्टार्टिंग के दो और ये लास्ट वाला मल्टी ब्रांचिंग स्टेटमेंट, ये इफेक्टिव डिफरेंस है। उसके बाद फिर आप देखिए यहां पर जावा एक्सप्रेशन है, तो ये जो वर्टिकल लाइन होती है मैथ डॉट एबीएस होता है, मैथ डॉट एबीएस, और फिर ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर है, अगर ज्यादा बड़ी पावर है तो मैथ डॉट पावर यूज कर सकते हो, नहीं तो चाहो इसमें भी यूज कर सकते हो, वरना हम यहाँ पर एक्स इंटू एक्स लिख देंगे ब्रैकेट में, plus two into x into y.
ये आपका कंप्लीट हो गया। फिर उसके बाद आउटपुट बताना है आपको यहाँ पर हाउ मेनी टाइम्स, आउटपुट के आ, नहीं, आउटपुट के साथ में हाउ मेनी टाइम्स भी बताना है, दोनों चीजें बतानी है। जरा देखिए वही तरीका अपनाएंगे हम लोग कि i is equal to five दिया है, लिख लेंगे। अब स्टेप वन, स्टेप वन में देखिए फाइव, अच्छा हाँ, क्योंकि यहाँ आउटपुट भी बताना है तो यहाँ पे आउटपुट भी लिख लेंगे। तो सबसे पहले फाइव वन से बड़ा है, कंडीशन ट्रू, नीचे आ गया। अब फाइव जो है टू से डिवाइड नहीं होता है तो रिमाइंडर क्या देगा, वन, और वन जीरो से मैच नहीं हुआ तो बाहर आकर देखो यहाँ इफ का कर्ली ब्रैकेट ऑन ऑफ नहीं है, इसका मतलब कंटिन्यू सिर्फ जो है इसके अंदर है और ये जो लाइन है ये इफ से बाहर मानी जाएगी। तो <clears throat> अब इफ ट्रू हो या ना ट्रू हो, आपका जो है नहीं ट्रू होने पर आपकी ये लाइन आएगी और कंटिन्यू का जो काम है वो अभी आपको देखने को मिलेगा। कई बच्चे कंटिन्यू का मतलब नहीं समझते हैं क्योंकि प्रैक्टिकली उन्होंने किए ही नहीं कभी। तो देखिए फाइव टू से डिवाइड नहीं होता तो कंडीशन फॉल्स हो गई क्योंकि ये इवन की कंडीशन है और फाइव ऑड होता है तो आप बाहर आ गए और आई प्रिंट हो जाए तो आई में आउटपुट पहला क्या आ गया, फाइव। और क्योंकि प्रिंटिंग कभी भी हो हमेशा याद रखना एलन लगा है या नहीं लगा है। बच्चे इस बात पे कई बार मिस कर जाते हैं, गौर नहीं करते। एलन जरूर देखो जब भी प्रिंटिंग हो रही हो। तो यहां पर स्पेस भी प्रिंट हो रहा है तो ये स्पेस दिखाया नहीं जाता, बस हम ऐसे आप लोगों की सुविधा के लिए दिखा रहे हैं, बाद में हटा देंगे। फिर आई माइनस माइनस हो गया तो ये आपका आई की वैल्यू यहाँ पे फाइव थी, अब माइनस माइनस होकर आई की वैल्यू कितनी हो गई, फोर। तो फोर भी आपका बड़ा है, नीचे आया, फोर टू से डिवाइड हो जाएगा, फोर is divisible by two, तो कंडीशन ट्रू। अब कंटिन्यू क्या करेगा, अब बताओ जल्दी, अब आप लोग समझो। कंटिन्यू का मतलब होता है नेक्स्ट इटरेशन को आगे ले जाए, यानी कि यहां से कर्सर जब भी कंटिन्यू मिलेगा तो कंटिन्यू में एक तो ये डेफिनेशन है कि ये नेट नेक्स्ट इटरेशन को प्रमोट कर देता है, और दूसरी इसके साथ में एंड करके डेफिनेशन ये बढ़ानी है आपको कि कंटिन्यू के नीचे लिखे गए स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होने देता है। अब कंटिन्यू के नीचे यहाँ पे जैसे ये लिखा है तो ये लाइन नहीं पढ़ सकता क्योंकि कंटिन्यू का मतलब है सीधे वो यहां ले जाए। अब एक और डिफरेंस समझ लो बच्चों कि अगर ये फॉर लूप है तब तो ये नेक्स्ट इटरेशन पे ले जा रहा है, लेकिन अगर फॉर लूप नहीं है, वाइल है या do while है, तो सीधे ये कंडीशन पे ले जाएगा, सीधे कंडीशन पे, उसमें प्लस प्लस माइनस माइनस नहीं ले जाता। कंटिन्यू मतलब सीधे कंडीशन पे ले जाए, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि आउटपुट में आप वाइल do while में निकालोगे तो अलग आउटपुट आएगा कंटिन्यू का, और फॉर में निकालोगे तो अलग आएगा, क्योंकि फॉर में तो ये प्लस प्लस माइनस माइनस पे ही भेज देता है। और इसमें भी अगर ये लाइन यहां से गायब कर दी जाए, इसको उठाकर नीचे यहां कहीं लिख दिया जाए, तो वो यहां से सीधे कंडीशन पे ही जाएगा, फिर वो माइनस माइनस प्लस प्लस नहीं कराएगा, क्योंकि उसका रूप क्या है, कंटिन्यू के नीचे लिखे गए स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट नहीं होने देना है। तो आपका माइनस माइनस होके या फोर, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो फिर आपका ये माइनस माइनस हुआ, माइनस माइनस होके फोर से कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, यहां पर थ्री हो गया। अब थ्री कंडीशन ट्रू है, अच्छा यहां पर अभी कोई आउटपुट नहीं आया है, ठीक है। अब थ्री भी वन से बड़ा है, नीचे आ गया, थ्री टू से डिवाइड होता है, नहीं होता है, तो आप एल्स में जाओगे और यहां पर एल्स क्या मतलब बाहर जाओगे और यहां पर थ्री, अच्छा फाइव और स्पेस आ ही चुका था, अब इसके बाद थ्री और स्पेस, ये प्रिंट हो चुका था ना फाइव और स्पेस, अब थ्री स्पेस और आ जाएगा। उसके बाद फिर आई माइनस माइनस हुआ और यहाँ पे थ्री था आई, फिर माइनस माइनस हो गया, कितना हो गया आपका टू। अब कंडीशन टू है, नीचे आए और टू टू से डिवाइड हो जाता है, तो कंटिन्यू का मतलब फिर से आई माइनस माइनस ले जाए, तो टू पे आपका कोई आउटपुट नहीं आया या यही वाला कंटिन्यू रहा। फिर माइनस माइनस होके ये कितना हो जाएगा वन, कंडीशन ट्रू नीचे आया, वन टू से डिवाइड कराओगे, एक मिनट अभी हमने क्या टू लिखा था ना, तो ये तो टू टू, हाँ ऊपर चला गया, ठीक, आउटपुट नहीं आया। फिर अब वन हो गया, कंडीशन फॉल्स, आप एल्स में आए, अब आपने यहाँ पर five dash three space one space इतना प्रिंट करा दिया और उसके बाद माइनस माइनस होकर आपका ये जीरो हो गया, जीरो। अब जरा एक बार देख लें, ये वाली लाइन हमारी आ, नहीं नहीं नहीं, ये हमने अभी पॉइंट नहीं डाला, ये फाइव है क्योंकि इस पे तो ये हो गया ना, ये फाइव है तो फाइव पे वन था और वन पे आपका आउटपुट आया फाइव थ्री वन डैश। उसके बाद जैसे आप ये सिक्स टाइम जब पहुंचे तो आई माइनस माइनस होकर जीरो हो गया। अब zero is greater than equal to one. अब यहीं पे आपको ध्यान रखना है, कई बच्चे ये समझते हैं कि कंडीशन पहुंचा तो इसका मतलब चल गया, कंडीशन के अंदर आएगा तभी चला माना जाएगा, यानी जीरो को कंसीडर नहीं करेंगे, आप लूप से बाहर आ जाओगे। तो आप कहां तक चला पाए, फाइव टाइम्स तक चला पाए। तो आप यहाँ पे आउटपुट में तो ये लिख दोगे, ये फाइनल आउटपुट है हमारा, खाली ये स्पेस गायब हो जाएंगे। ये आपका फाइव थ्री और वन आउटपुट आया है और नंबर ऑफ टाइम्स ये आप फाइव टाइम्स लिख दोगे, पांच बार ये लूप कंप्लीटली चला है। ठीक है, कोई क्वेश्चन तो नहीं किसी का? और कंटिन्यू का मतलब भी समझ गए आप। फिर देखिए आपका कुछ स्ट्रिंग के क्वेश्चन है, इसमें फोनिक्स लिखा है, मैं पहले इंडेक्स नंबर डाल दे रहा हूं zero one two three four five six और यहाँ पे zero one two three four five. अगर मैंने सही इंडेक्स नंबर डाले तो देख लीजिएगा। अब यहाँ पे S one dot substring zero, तो एस वन डॉट सबस्ट्रिंग में <clears throat> सिर्फ जीरो दिया है, इसका मतलब क्या आ जाएगा, पूरा पूरा वर्ड आ जाएगा, क्योंकि एक इंडेक्स नंबर का मतलब वहां से आखिरी तक पूरा तोड़ दे। तो ये आपका फोनिक्स यहां पर पूरा का पूरा आ जाएगा। उसके बाद कॉन्कैट हो रहा है, एस टू में आपका आइसलैंड है, इसमें टू खाली दिए दिया है, तो टू का मतलब लैंड आ जाएगा। तो उधर वाला वर्ड पूरा हो गया, इधर वाला लैंड है, और बीच में आपका आ, क्या लगा है, कॉन्कैट लगा है। तो कॉन्कैट मतलब उसको ज्वाइन कर दे, जोड़ दे। तो पूरा आउटपुट क्या आ जाएगा आपका, स्पेलिंग क्या है, विदाउट स्पेस, ठीक है, ये आपका आउटपुट आ जाएगा। उसके बाद अभी नीचे भी एक तो आउटपुट ये हो गया, और फिर S two dot to upper case, तो एस टू में आपका आइसलैंड है तो ये अपर केस में खाली हो जाएगा। ओके बच्चों, उसके बाद <clears throat> what is meant by package और गिव एन एग्जांपल। तो पैकेज में आप हमेशा याद रखो, पैकेज कौन से थे, यूटिल पैकेज होता है, आईओ पैकेज होता है, लैंग पैकेज होता है, है ना, बहुत सारे ऐसे पैकेज, सात आठ पैकेज होते हैं। तो हम लोग तीन ही ज्यादा, हम लोगों को तीन पैकेज से मतलब है, आईओ पैकेज इनपुट आउटपुट जिसमें बफर रीडर होती है बच्चों, जिसमें बफर रीडर होती है, और आपका यूटिल में स्कैनर वाली क्लास होती है, और लैंग में बहुत कुछ होता है, जावा डॉट लैंग में। तो यहां पर <clears throat> कौन सा पैकेज के बारे में खाली पूछा गया है। तो पैकेज का सेंस ये रहता है कि जैसे अगर यूटिल पैकेज है तो यूटिल पैकेज का मतलब यूटिल पैकेज के अंदर जो जो चीजें होती हैं वो प्रोग्राम में यूज करनी है, इसलिए यूटिल पैकेज लेना जरूरी है। जैसे कि अगर हम यूटिल पैकेज हटा दें, हम सोचे स्कैनर वाली लाइन हमारी चल जाए, scanner S C equal to new scanner system dot in, तो वहीं पे एरर आएगी। फिर उसके बाद हम सोचें कि S C dot next I N T line work कर जाए तो वहीं पे एरर आएगी, क्योंकि ये दोनों लाइनें कहाँ होती हैं, यूटिल पैकेज के अंदर होती हैं, इसीलिए यूटिल पैकेज को अपने प्रोग्राम में इंपोर्ट कराना होता है। तो आपका यहाँ पर पैकेज को अगर डिफाइन करेंगे तो क्या कहेंगे, it, it is a collection of logical related classes या प्रीडिफाइंड क्लासेस कह सकते हैं, एंड मेथड्स। मेथड्स क्या है, S C dot next I N T, next float, next double, ये सब क्या है, मेथड है, क्योंकि गोल वाला ब्रैकेट आगे होता है। तो it is a collection of predefined logically related classes and methods. उसके बाद <clears throat> difference between entry control loop और एग्जिट कंट्रोल लूप। तो इसमें हम लोग पढ़ चुके हैं कि एंट्री कंट्रोल लूप जो है ये first check the condition then execute, और exit control loop first execute then check the condition. और फिर दूसरा डिफरेंस आप देख सकते हो कि हाँ, ये आपका exit control loop it will be executed at least one time, और एंट्री कंट्रोल लूप में ऐसा नहीं होता है। तो ये दो डिफरेंस खास तौर पे आप यहां पर याद रखेंगे।
उसके बाद देखिए यहाँ पे बेस्ट स्टोर है और यहाँ पे ऑफ लक स्टोर है। तो इसके यहाँ पे स्पेशली क्या ध्यान देने दिलाया जा रहा है, यहाँ पे एलन का यूज दिखाया जा रहा है। एलन का यूज क्या रहेगा, ये बोर्ड का क्वेश्चन है। तो एलन का यूज यहाँ पे ये है कि एलन क्या करता है कि जब एलन लगा हो तो पहले वो प्रिंट करा देता है, कुछ भी हो, ध्यान सुन लो, इतने में काम चल जाएगा। पहले वो जो भी उसके गोल वाले ब्रैकेट में दिया है पहले वो प्रिंट कराता है, उसके बाद लाइन चेंज करता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें यहाँ एलन नहीं लगा है तो ये क्या करेगा, पहले बेस्ट प्रिंट करा देगा, ठीक है। और क्योंकि एलन नहीं लगा है तो कर्सर आपका यहीं पर रखा हुआ है। उसके बाद आपका नीचे आएँगे और यहाँ पर ये एलन क्या करेगा, ये अपना स्ट्रिंग प्रिंट कराने के बाद फिर लाइन चेंज करेगा। तो क्योंकि कर्सर तो बेस्ट के बाद में रखा हुआ है तो यहाँ पर ऑफ लक जो है इसी के साथ जुड़कर आगे की ओर प्रिंट कर देगा और उसके बाद लाइन चेंज करके कर्सर नीचे कर देगा। ये है इसका मतलब। तो ये एक ही लाइन में प्रिंट होंगे और बेस्ट ऑफ जो है जुड़ के प्रिंट होगा, क्योंकि स्पेस तो कहीं मेंशन है नहीं, तो ये आपको ध्यान रखना। अच्छा हाँ, यहाँ पर अगर हम स्पेस दे देते थोड़ा सा एक करेक्टर का, तो फिर यहाँ पे स्पेस आ जाता है, उसको भी ध्यान देना है आपको। तो फिलहाल ये बेस्ट ऑफ लक एक ही लाइन में आएगा और बेस्ट ऑफ जो है ये आपके आपस में जुड़े हुए होंगे। ओके, फिर आपका यहाँ पे क्या दिया गया है, एसओपीएलएन का दूसरा यूज एसओपीएलएन का, किसमें स्लैश एन स्लैश टी, ये आपका एस्केप सीक्वेंस होते हैं। तो स्लैश एन का मतलब जहाँ कहीं दिया है वहीं पर लाइन चेंज कर दे, यानी उसके आगे जो भी लिखा है स्लैश एन के आगे वो नेक्स्ट लाइन में ले जाए। तो यहाँ पे इनक्रेडिबल प्रिंट हो जाएगा और उसके लाइन चेंज होगी और नेक्स्ट लाइन में आपका वर्ल्ड प्रिंट हो जाएगा। तो इनक्रेडिबल पहली लाइन में और वर्ल्ड दूसरी लाइन में, समझ गए? लिख दूँ मैं, और नेक्स्ट लाइन में वर्ल्ड, इस तरीके से आउटपुट आ जाएगा। <clears throat> उसके बाद यहाँ पे देखिए अचीवमेंट है, तो इसमें रिप्लेस फंक्शन क्या करता है, इसमें दो आर्गुमेंट होते हैं बच्चों, पहला आर्गुमेंट ढूंढो और दूसरे से रिप्लेस कर दो, और पूरी स्ट्रिंग में जहाँ जहाँ वो हो है कैरेक्टर उस पूरी स्ट्रिंग में ढूंढ ढूंढ के रिप्लेस कर दो, यानी कि जितने ई हैं उनको ए बना दे। तो यहाँ पर आपका ए, ए सी एच आई और ई जो है ए बन जाएगा, फिर V A M A N T, तो जितने ई है सबको ए बना दे, ये सीधा सीधा इसका मतलब है। फिर कंपेयर टू ये दोबारा रिपीट हो गया, देखो हमें लग रहा है नहीं, अच्छा वर्ड चेंज कर दिया।
तो देखिए डी डी सेम है, ई ई सेम है और डी और वी चेंज है। तो आप डी को छोड़कर और आप यहाँ पर वी तक काउंट कर, कर, कर डालिए। तो आपका डी के बाद E F G H I J K L M N O P Q R S T U V, बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, एटीन। तो एटीन आएगा। अब एटीन प्लस में आए या माइनस में आए, तो तुरंत डिसाइड कीजिए कि पहले वाले का स्काई कोड अगर छोटा है तो माइनस में, पहले वाले का स्काई कोड दूसरे वाले से बड़ा है तो प्लस में। तो ये एटीन आया तो पहले वाले का स्काई कोड यानी कि डी का छोटा है वी से, इसलिए माइनस एटीन आ जाएगा आपका। ठीक है बच्चों, क्लियर? चलिए आगे देखिए, अब आपका प्रोग्रामिंग स्टार्ट हो गई है। प्रोग्रामिंग देखते हैं। ये पूरा आपका पेपर डिवोटेड है स्ट्रिंग पे, ज्यादातर स्ट्रिंग मिला है देखने को, देखा होगा आपने, और छोटे मोटे फंडामेंटल्स पे। <clears throat> अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर ये मुझे प्रोग्राम लिखने हैं अगर, तो पेंट खोल लेते हैं यहाँ पर, पेंट ब्रश। बच्चों देखिए एक बार प्रोग्राम देख लीजिए, उसके बाद याद दिलाइएगा क्या है। तो पहला प्रोग्राम आपका क्या है, यूजिंग स्विच केस आपको चेक प्राइम नंबर और दूसरे में जीसीडी, सारे स्विच में है। चलिए हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे पहला प्राइम नंबर है, दूसरा आपका जीसीडी है, ठीक है। और अच्छी बात है ये सारे क्वेश्चन एक साथ दे दिए गए हैं, तो आप एक बार कायदे से प्रैक्टिस कर पाओगे। इसको साथ साथ लिख लीजिए, जिनको भी थोड़ी सी भी दिक्कत है साथ साथ लिख लीजिए। मैं थोड़ा शॉर्टकट में ही लिखता हुआ चलूंगा क्योंकि प्रोग्राम बड़ा हो जाएगा आपका। तो सबसे पहले आपका इंपोर्ट वाली लाइन हो जाएगी, इंपोर्ट, फिर दूसरा आपका क्लास, क्लास का नाम X Y Z, curly bracket P S V M. हाँ जल्दी चलाएंगे और नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और यहाँ पे स्कैनर आ जाएगा। उसके बाद अब हमारा प्रोग्राम देखिए, उसमें जीसीडी में तो दो नंबर इनपुट कराने पड़ेंगे और इसमें एक नंबर इनपुट कराना है। तो हम चाहें तो ऊपर इनपुट लें और चाहें तो केस के अंदर लें। तो जब अलग-अलग टाइप की वेरिएबल्स में इनपुट हो रहा होता है तो केस के अंदर लेना ज्यादा अच्छा माना जाता है। तो यहाँ पे हम इनपुट नहीं लेंगे, सिर्फ वेरिएबल डिक्लेयर कर देंगे जो भी जरूरत पड़ेगी। जैसे मैं ए बी दो नंबर के लिए तो ये दो वेरिएबल डिक्लेयर कर ही दिए हैं, बाकी हम नीचे यूज करेंगे इसको। और एक सी एच भी यूज कर लेते हैं, और अच्छा लूप वूप चलाना पड़ेगा तो आई भी ले लेते हैं। ओके, और हमें या-, याद है प्राइम नंबर में सी प्लस प्लस कराना होता है, सी इक्वल टू जीरो भी यहीं पे ले लो, और चाहो तो ये उसी केस के अंदर ले सकते थे। उसके बाद अब वैल्यू इनपुट नहीं होगी, सीधे मेनू बनेगा। तो S O P L N में आप लिख देना one is equal to check prime number.
prime और two is equal to find GCD और एसओपीएलएन में एंटर चॉइस, और यहाँ पे C H is equal to S C dot next I N T, और फिर यहाँ पे स्विच सी एच और फिर कर्ली ब्रैकेट ओपन हो जाएगा। अब आपका यहाँ स्टार्ट हो जाएगा केस वन, केस वन, और इसमें आपको प्राइम नंबर का प्रोग्राम बनाना है। तो हमने आई वेरिएबल ले ही रखा है और c is equal to zero भी ले रखा है। तो for i is equal to zero, revise करो बच्चों, i less than equal to, अच्छा हाँ, अब नंबर इसमें इनपुट कराने के लिए हमने कह दिया था, पहले नंबर इनपुट कराओ, SOPLN एंटर नंबर, और इसके लिए हम लोग a यूज कर लेंगे, a is equal to S C dot next I N T. अब आप लिखिए for i is equal to zero, one, i is less than equal to a, <clears throat> i plus plus, curly bracket, if a mod, याद है तो बोल सकते हो, ये सब याद होना चाहिए, नहीं तो कब याद होगा। A mod i is equal to is equal to zero, तो c प्लस प्लस हो जाए, लूप बंद, और if c is equal to is equal to two, तो आपका SOPLN में प्राइम नंबर, और एल्स में नॉट, नॉट प्राइम नंबर। उसके बाद अब क्या याद रखें, ब्रेक लग जाए, ब्रेक लग गया, और केस टू, केस टू में हमें क्या चाहिए, दो नंबर इनपुट कराने हैं, SOPLN एंटर टू नंबर, और a is equal to S C dot next I N T, I N T, और b is equal to S C dot next I N T.
अब इसमें हम लोग क्या करेंगे बच्चों, <clears throat> जीसीडी में आपको याद होगा पहले हम दोनों नंबरों में लूप कहां तक चलाएं, तो जो छोटा वाला नंबर होता है वहां तक लूप चला लेते हैं। तो मैथ डॉट मिन लगा लो यहाँ पे, या टर्नरी ऑपरेटर लगा लो, तो टर्नरी ऑपरेटर लगा लूंगा मैं यहाँ पे। C is equal to, अगर ए छोटा है बी से तो ए की को ए की वैल्यू सी में आ जाए, नहीं तो बी की वैल्यू सी में आ जाए। और उसके बाद फॉर लूप यहां लग जाएगा, for I is equal to one, I is less than equal to C, I plus plus, curly bracket खोला और यहां पर मैच हो जाएगा इफ, आपका A mod I is equal to is equal to zero और एंड का sign B mod I is equal to is equal to zero. अब यहां पर एक वेरिएबल जरूरत होगी जीसीडी के लिए हमें, आपका एक एचसी नाम का वेरिएबल ले लो, H C, S C F, GCD का ही दूसरा नाम एचसीएफ भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कंडीशन ट्रू होने पर H C is equal to I कर दो और उसके बाद लूप हो जाएगा बंद, और फिर यहाँ पर S O P L N H C F is equal to H C F is equal to plus H C, और फिर आप ब्रेक लगा दो, और फिर आप default default wrong choice wrong choice, और फिर आपका हमेशा याद रखना स्विच केस के बाद तीन कर्ली ब्रैकेट बंद होते हैं, एक स्विच केस का, एक पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन का और एक क्लास का। तो ये आपका ओवरऑल हो गया। <clears throat> प्रोग्राम लिखने का तरीका मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है, बाकी क्लासेस में ये सारी चीजें डिस्कस हो चुकी हैं कि कौन सा प्रोग्राम किस तरीके से वर्क करता है। अब जब ये प्रोग्राम रन कराओगे तो सबसे पहले मेनू आएगा, अगर चॉइस वन दे दी तो केस स्विच सी एच में वन आ गया, और स्विच सी एच का मतलब केस वन पे चला जाए। यहाँ पे एक नंबर इनपुट करा दिया, सपोज that फाइव, तो वन से फाइव तक का लूप चलाओगे तो वन से फाइव तक चलाने पर आप फाइव को वन से डिवाइड होगा और फाइव से डिवाइड होगा, तो सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू, और लूप से बाहर आओगे टू टू मैच हो जाएगा आपका, तो प्राइम नंबर आ जाएगा। अगर चॉइस आपने यहाँ पर टू दे दी है तो केस टू में आ जाओगे, और यहाँ दो नंबर इनपुट किए गए, और दो नंबर में आपका छोटा नंबर पहले पता किया गया कौन सा है, फिर वन से छोटे नंबर तक का लूप चला दिया गया। और एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी वो सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर जो दोनों नंबरों को डिवाइड करता हो। तो आपका कोई भी एग्जांपल आप ले सकते हो, जैसे मान लीजिए मैंने 18 ले लिया और 8 ले लिया, तो 18 8 में देखो पहले 1 से हम, क्योंकि आई की वैल्यू 1 है ना, तो 18 और 8 को 1 से डिवाइड करा के देखा जाएगा, तो 1 आपका एससी में आ जाएगा। फिर आपका आई प्लस प्लस होकर 2 हो जाएगा, 2 से भी 18 और 8 दोनों डिवाइड हो जा सकते हैं, हो जाते हैं, तो आई की वैल्यू 2 इसमें एससी में स्टोर हो जाएगी। फिर 3 आई प्लस प्लस हो जाएगा, 3 से 8 डिवाइड नहीं होता लेकिन 18 हो जाता है, लेकिन बीच में यहाँ एंड एंड लगा है, इसका मतलब कंडीशन फॉल्स। फिर 3 के बाद 4 हुआ, 5 हुआ। अब देखो कोई ऐसा नंबर मिल रहा है जिसमें 18 और 8 दोनों डिवाइड हो, नहीं हो रहे हैं, तो पूरा आपका 18, अ, 8 तक का लूप चलेगा और उसके लूप से बाहर आ गया। लास्ट टाइम आपका इसमें 2 गया था, तो एससीएफ आपका यहाँ पर 2 प्रिंट हो जाएगा और ब्रेक से आप, अ, यहाँ पर स्विच के से बाहर। अगर कोई चॉइस नहीं ट्रू हुई तो डिफॉल्ट में आओगे, रॉन्ग चॉइस हो गया। <clears throat> तो बस ये वाला आपका इसका सोल्यूशन रहा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में आपका ये सब, अ, बोर्ड के क्वेश्चन है जो बोर्ड में पहले से प्रीवियस ईयर में आए। परफेक्ट नंबर और दूसरा क्या है आपका 3 digit, sum of each digit, find smallest digit. यहाँ पे ये कह रहे हैं कि enter number more than 3 digit, 3 digit से ज्यादा का एक नंबर होना चाहिए और फाइंड द स्मॉलेस्ट डिजिट। तो यहाँ पे साथ में सम भी निकाला गया क्या? सम देखिए बच्चों, मैं एक्चुअली कम पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं, आप लोगों के सामने है। स्मॉलर डिजिट तो आपकी 2 हो गई, सही है, और आपका ये सम ऑफ ईच डिजिट यानी सारे नंबरों को ऐड भी कर दिया गया है। तो बस मैं इसको अब मेनू में तो वैसे ही बनाना जैसे हमने पहले बनाया था, दोनों में फर्क बस इतना हो जाएगा, इसमें भी एक नंबर ही इनपुट करना है और इसमें भी एक ही नंबर इनपुट करना है। तो आप ये चीज जो है लूप्स, अ, मतलब स्विच के से पहले यानी कि मेनू बनाने से पहले एंटर नंबर कर लीजिए और नम में वैल्यू शो करा लीजिए, उसी नम वाली वैल्यू को आप केस 1 में भी यूज कीजिए, उसी वाली नम वाली वैल्यू को आप केस 2 में भी यूज कीजिएगा। ये थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं क्योंकि बार बार केस 1 के अंदर भी एक नंबर इनपुट कराओ, केस 2 में भी एक नंबर इनपुट कराओ, इसकी कोई मतलब नहीं है। जब अलग अलग इनपुट होता है तब हम अलग अलग केस 1 केस 2 में कराते हैं। बाकी आपका परफेक्ट नंबर का आपको पता है, प्राइम नंबर का आपको पता है, मैं टाइम नहीं बचा है। चलिए अच्छा, ये, ये जो है आप और, अ, उससे देख लीजिएगा। मैं देख रहा हूं कि कोई नया क्वेश्चन मिल जाए तो मैं उसको करा दूं। हाँ, ये इंडिया वाला, अ, करा दिया जाए ना, और ये वाला तो पता ही होगा। स्टार्टिंग वैल्यू देखो 5 4 3 2 1, एंडिंग वैल्यू 1, तो ये आपका हो जाएगा। ये वाला हल्का सा मैं लिख दे रहा हूं।
नहीं, एरे जरूरत नहीं, ऐसे ही स्ट्रिंग में स्टोर करा लो। String s is equal to, ये आपने स्टोर कर लिया। उसके बाद I N T I, क्योंकि ये फिक्स स्ट्रिंग है ना, तो आप ऐसे लिखोगे n is equal to s dot length minus one. फिर फॉर का लूप चला दो, for i is equal to zero, i is less than equal to n, i plus plus. इसको लिख लेना जिनके पास नहीं है। For j is equal to zero, j is less than equal to i और j प्लस प्लस। और यहां पर SOP ln नहीं लगाएंगे, SOP s dot caret caret और यहां पे आपका आ जाएगा j। उसके बाद इसको बंद किया और SOP ln और उसके बाद इसको बंद कर दिया। पहले था आई, फिर उसके बाद अब ये हटेगा नहीं, वो चला जाएगा प्रोग्राम। आई था, I N था, I N D था, अगर यही वाला था तो उसका ये आंसर आपका हो गया। तो नाइन्थ वाली है, हो गया नोट। देखिए I I N I N D, हाँ वही वाला है, ठीक। फिर देखिए यहां पर क्या है, write a program to accept a string display new string after reversing each character of the word. Input output में देख लीजिए, जैसे वर्ड के हिसाब से आपको रिवर्स करना है। न्यू रिवर्स हो गया, दिल्ली रिवर्स हो गया, इज रिवर्स हो गया, लास्ट में इंडिया का ये, हाँ इंडिया भी रिवर्स हो गया, ठीक। इसको मैं बता दे रहा हूं, जिनको कहीं दूसरी क्लास में कोचिंग जाना है वो तुरंत जा सकते हैं, क्योंकि पेपर बस एंडिंग पे है, तो मैं बता ही देना चाहता हूं। तो आप यहां पर देखिए बच्चों, पहले आपका, मैं वेरिएबल से सीधे लिख रहा हूं, पहले आपको स्ट्रिंग में एस नाम का वेरिएबल ले लेना है और इसमें कोई स्पेस ना देना, डबल कोट स्टार्ट किया बंद किया, उसके बाद I N T, I और एन दो वेरिएबल तो रहते रहते हैं, और एक यहाँ पे और वेरिएबल लेना पड़ेगा रिवर्स के लिए, R, R is equal to double quote start किया बंद किया। उसके बाद फिर आप यहाँ पे लिख सकते हैं एस ओ पी एल एन में एंटर स्ट्रिंग, एंटर सेंटेंस या स्ट्रिंग, और S is equal to S C dot next line, sentence है, मैं वेरिएबल से लिख रहा हूं इसको। फिर उसके बाद अब आपको याद होगा कि सेंटेंस तोड़ते हैं तो हर वर्ड के बाद में एक स्पेस होता है, लेकिन लास्ट वर्ड के बाद में स्पेस नहीं होता है, तो हमें एक स्पेस ऐड करना होता है। तो यहाँ पे S is equal to S plus space, ये स्पेस है और ये स्पेस नहीं है। अब लेंथ निकाल सकते हैं, n is equal to S dot length, और ये मैंने जगह छोड़ दी, मैं यहां से लिख रहा हूं। और अच्छा अब ठीक है, रिवर्स उसमें आ जाएगा, i is equal to zero, i is less than n, i plus plus, चलिए ब्रैकेट स्टार्ट किया, और char C H is equal to S dot charAt charAt I. तो उसके बाद बच्चों यहां पर इफ कंडीशन लगेगी वर्ड तोड़ने वाली, C H not equal to space, तो यहां पर R is equal to C H plus R. अगर किसी को याद हो ये वाली लाइन रिवर्स करने की यही होती है। और उसके बाद S O P L N नहीं लगाएंगे यहाँ पर, S O P R print करा दीजिए और सेंटेंस बनाए रखना इसलिए एक स्पेस भी दे दीजिए, और फिर आपका आर को खाली करा दीजिए। और इसमें भी स्पेस नहीं दिया जाता, खाली कराने में बस डबल कोट स्टार्ट करो बंद करो। तो एल्स बंद हो गया और आपका लूप बंद हो गया, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन बंद हो गया और क्लास बंद हो गया। ये है इसका। अगर लिख पा रहे हो तो लिख लो। अब देखो मैं छोटा सा एक उसमें एग्जाम्पल में हल्का सा इसको समझाए दे रहा हूं। हाँ अच्छा, हमारे प्रोग्राम लिखा हम ही हट जाएं, अरे छोड़ो यार हद कर दी। हाँ बच्चों <clears throat> ध्यान दो, देखो मैंने मान लीजिए लिखा है राज इज, मैं इतने में ही चला के दिखाता हूं आपको। राज इज लिया है तो ये zero one two three four five, और मैंने यहाँ पे मान लीजिए राज इज इनपुट कराया और एक स्पेस जोड़ दिया, तो यानी यहाँ पर एक स्पेस भी जुड़ गया, ये ऐसे, ये सिक्स तक गया, ठीक है। अब देखो लेंथ निकाल ली तो लेंथ यहाँ सिक्स तक गई, इसका मतलब लेंथ सेवन, सेवन निकलेगी, एक ज्यादा होता है। अब zero is less than seven, condition true, I one zero है, जीरो पे कौन सा कैरेक्टर टूटेगा, आर, तो आर टूटा, R not equal to space, condition क्या हुई, ट्रू या फॉल्स, आर स्पेस बराबर नहीं है, तो आर स्पेस बराबर नहीं है, कंडीशन ट्रू हो गई, तो आर नाम के वेरिएबल में आपका क्या आ जाए, सी एच, और सी एच में क्या था, आर, तो ये आर ही आ गया। उसके बाद अब इफ ट्रू हो गई तो एल्स में नहीं आओगे, लूप ऊपर चला जाएगा, आई प्लस प्लस होके वन हो गया, वन भी सेवन से छोटा है, नीचे आ गया। अब वन पे कैरेट फंक्शन से क्या टूटेगा आपका, ए। अब देखो A not equal to C H, condition true, तो अब ए ऐड होगा कहां, आर में, लेकिन आर में पहले से ही आर है, तो यहाँ पे सी एच कहां लिखा गया, आर से पहले लिखा गया है, तो ये ए कहां ऐड होगा, आर से पहले। अगर यही सी एच आर के बाद में लिख देते तो यही ए आर के बाद में आता, बस यही टेक्निक है इसमें। रिवर्स करने में सी एच पहले लिख दिया गया, आर बाद में, तो जो भी ऐड होगा वो आर से पहले ऐड होगा। फिर इफ ट्रू हो गया, एल्स में नहीं आएंगे, आई प्लस प्लस हो गया आपका टू हो गया, टू पे कौन सा कैरेक्टर टूटा, जे, जे टूटा, J not equal to space, condition true, नीचे आया। अब जे कहां ऐड हो जाए, आर से पहले, तो आर में तो आपका ए आर है और उसमें जे यहां पर ऐड हो गया, है ना। और उसके बाद जो है आई प्लस प्लस होके थ्री हो गया, थ्री पे आपका स्पेस टूटा, space not equal to space, condition false. आप एल्स में आए, आपने आर, ये आर प्रिंट कराया, इसका मतलब यहां पर आपने जे ए आर प्रिंट करा दिया, और उसके बाद ये इसको खाली करा दिया, इसका मतलब यहां आर से ये खाली हो जाए, क्योंकि अब आपका नया वर्ड टूटकर आना है। तो ऐसे ही ये आपका इज को भी रिवर्स कर देगा, बस इतना ही बताया जा सकता है। दूसरा देखो, ऐसे वर्ड जो पैलिंड्रोम हो, अब वर्ड तोड़ने वाला इफ तो वही लगेगा। देखो यहाँ पे कितना सुंदर लॉजिक है, इस पे ध्यान देना, ये अलग क्वेश्चन नहीं है, आपका पैलिंड्रोम वर्ड चेक करना है, ठीक है। मैं सिर्फ वही वाला कोड आपको यहाँ पे लिख के दिखाई दे रहा हूं, क्योंकि वर्ड तोड़ा है आपने अभी भी, एल्स में भी आए, और वर्ड तोड़ के क्या कर रहा था हमने, रिवर्स किया था, तो पैलिंड्रोम वर्ड में भी तो रिवर्स, हमें रिवर्स वाले को सीधे से मैच कराना होता है। तो यहां पर हाँ आप देखो, मैं यहीं पे लिखे दे रहा हूं, for i is equal to zero I is equal to zero, I is less than आपका जो भी इसकी लेंथ होगी आई प्लस प्लस, और कर्ली ब्रैकेट खोला, यहाँ पे char C H is equal to S dot charAt charAt I, और फिर if C H not equal to space, यही वाली कंडीशन लगाई थी ना हम लोगों ने। और इसमें मान लीजिए मैं आर की जगह पे अब इसमें डब्ल्यू ले ले रहा हूं, W is equal to W, और यहां पर रिवर्स इसमें भी चाहिए हमें, तो रिवर्स चाहिए तो आर ही ले लिया जाए, R is equal to C H plus R, ये क्या करता है, रिवर्स करा देता है। तो एल्स में आए, एल्स में आए, अब आपको क्या करना है, पैलिंड्रोम। अच्छा हाँ, यहाँ पे हमें सीधा वाला वर्ड भी चाहिए और रिवर्स वाला भी चाहिए, तो यहाँ पर एक तरीका और आप करोगे, उल्टा वाला तो हमने ले लिया, सीधा वाला भी चाहिए, तो यानी कि हम यहाँ पे इफ लगाएंगे और मान लीजिए एक डब्ल्यू ले लिया सीधा वाला वर्ड के लिए स्ट्रिंग वेरिएबल, तो W is equal to R plus C H. अब देखो आर में तो रिवर्स वाला आएगा और डब्ल्यू में हमने सी एच बाद में ले रखा है, इसका मतलब उसमें सीधा वाला वर्ड आएगा, तो उल्टा वाला सीधा वाला दोनों आ गए। अब एल्स में जब जाओगे, एल्स, और एल्स में यहां कंडीशन चेक कर लोगे, इफ जो आर में वर्ड है वो इक्वल्स इक्वल्स डब्ल्यू, आर वाला वर्ड डब्ल्यू वाले वर्ड, यानी कि अगर मॉम था तो मॉम का रिवर्स भी मॉम आएगा और मॉम सीधा वाला भी मॉम ही रहेगा, दोनों सेम हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो वर्ड प्रिंट हो जाए। तो S O P L N, L N, हाँ एल एन लगा सकते हो यहाँ पर, और आप चाहे डब्ल्यू प्रिंट करा दो चाहे आर प्रिंट करा दो, और उसके बाद दोनों को खाली करा दो, यानी कि आर भी खाली, R is equal to space नहीं देना है, बस डबल कोट्स लगाना है, और डब्ल्यू इज इक्वल टू बस बंद कर देना। तो ये बस इतना लॉजिक चेंज होगा कि सीधा उल्टा दोनों वर्ड तोड़े और एल्स में आकर दोनों को मैच करा लिया, अगर वो रिवर्स वाला ओरिजिनल वर्ड से मैच हो रहा है तो वो प्रिंट हो जाए, बस इतना ही है। तो जितने वर्ड ऐसे होंगे सारे प्रिंट हो जाएंगे। बस देख लूं आखिरी वाला क्या है, इसमें क्या है। अच्छा, तो ये हम लोग कर चुके हैं। आ, अब आप लोग जाओ, हम यहाँ पे इसको खाली अपने अकेले में एक्सप्लेन कर देते हैं जिससे कि ये कंप्लीट हो जाए, जिसको लेट हो रहा है वो तुरंत निकल जाए। मैं यहाँ पे बस इसको एक्सप्लेन कर दे रहा हूं कि मोहनदास करमचंद गांधी कैसे आएगा। तो बच्चों इसमें मैं क्या कर रहा हूं कि मैं डायरेक्ट इनपुट ले ले रहा हूं यहाँ पर।
यस बेटा। अच्छा तो ठीक है बच्चों, फिर ये वाला किसी क्लास में देख लीजिएगा, समय एक्चुअली दूसरे बैच का हो गया है, तो मैं क्लास यहीं पर अब एंड करता हूं। ठीक है बच्चों, बाय बाय। अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना।